हर माँ बाप का सपना होता है कि मेरा बेटा बाहर जाए और नौकरी करे। ये मैं 99 परसेंट माँ बाप की बात बता रहा हूँ कि सब यही सोचते हैं कि मेरा बच्चा बाहर जाए, चाहे उसको पाँच हज़ार मिले, चाहे दस हज़ार मिले, बस बाहर निकल जाए, किसी तरह गाँव की संगत में ना आए। क्योंकि गाँव की संगत में आएंगे तो लोग कहेंगे क्या कर रहा है, मुर्गा फार्म कर रहा है। कोई अपने घर वालों से लड़ रहा है, भैया हमको फार्मिंग करनी है, ये करना है, वो करना है। कोई भी माँ बाप अपने बच्चे को मुर्गी पालने के लिए नहीं कहेंगे। करने पे आते हैं तो बोलते हैं यार हमसे ये मैनेज नहीं हो रहा, हमसे वो मैनेज नहीं हो रहा, सर हम क्या करें, हम तो इस इस काम में फंस गए। हे गाइस, welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपका poultry Kishaan के यूट्यूब चैनल पे। तो देखिए दोस्तों, एक दो महीने बाद गर्मियों का सीज़न आ जाएगा। बस फरवरी के बाद, फरवरी मार्च के बाद जो है ये बैच जलेगा, उसके बाद जो गर्मियाँ हैं उससे हमें अपने मुर्गे को बचाना होगा, क्योंकि मुर्गे में जो गर्मी है, जो हीट स्ट्रोक के चांसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। और देखिए मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि जो पैसा कमाया जाता है, जिससे पोल्ट्री फार्मर को बढ़िया महसूस होता है, वो है पैसा। और पैसा कमाया जाता है गर्मी में, सही मायने में गर्मी में कमाया जाता है। और गर्मी में ही हमको बढ़िया मुर्गा अगर हम पाल लेते हैं तो कम से कम बारह रुपये पंद्रह रुपये पर केजी तक हमारी कंपनी दे देती है। ठीक है, मैं सुगना कंपनी की बात कर रहा हूँ। तो लिया भी है और आगे जाके हम दिखाएंगे भी कैसे लेते हैं। तो भैया हमारे यहाँ पर पुराल रखी थी, आपने देखा था यहाँ पुराल पड़ी थी, तो पुराल हमने जस्ट इसके ऊपर डलवा दी है, सारे फार्म पे हमने पुराल डलवा दी है, उसके ऊपर हमने मैट बिछा दी है। ठीक है, और हम इसमें अब एक काम करेंगे, हम इसमें ऊपर इसके हम लगाएंगे इसमें स्प्रिंकल सिस्टम, जिससे कि पानी इसका नीचे आएगा और यहाँ पर हम लेंगे एक नाली। ठीक है, वो पीछे पानी इसमें चला जाएगा। आ, इस बार गर्मियों में बहुत ज़्यादा हमें काम करना है, क्योंकि पिछली बार हमारा गर्मी में काफ़ी नुकसान हो गया था, तो मन नहीं कर रहा था कि यार गर्मी में हम आज के बाद इस इस तरह से कभी बैच पालें। तो अब हमने देखिए पहले सबसे पहले तो हमने इसकी ऊपर का जो है ना, जो तपिश होती है उसको कम करने के लिए हमने इसमें पुराल और ये जो मैट वगैरह है ये हमने डाली है। ठीक है, फार्म में भी बच्चा नहीं आया, बच्चा मैंने खुद ही मना किया है, क्योंकि भैया बारिश वारिश हुई है अभी एक दो दिन, और ये दो दो तीन दिन की बारिश है अभी, उसको उसको हम आ, निकल जाए उसके बाद हम बच्चा मंगा लेंगे। तो फार्म अभी देखिए खाली पड़े हैं, ठीक है, लेबर नहीं है, अकेला ही मैं यहाँ पर काम में जुटा हुआ हूँ। अभी बताऊँगा मैं क्या काम कर रहा था। ठीक है, तो देखिए फार्म में बस झाड़ू लगी है, अब इसमें चूना वगैरह जो भी हम इसमें केमिकल लगाएंगे, इस बार हम इसको थोड़ा सा डीप क्लीन करेंगे, क्योंकि पिछली बार थोड़ी सी हमारे बैच में प्रॉब्लम आई थी, तो इसको डीप क्लीन करेंगे। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं क्या काम कर रहा था। देखिए दोस्तों, मैं जो भी बताता हूँ अपने चैनल पे बिल्कुल रियल, और जो भी पोल्ट्री फार्मर करते हैं, ऐसा नहीं कि मैं दिखाता कुछ हूँ करता कुछ हूँ, ऐसा नहीं है। अगर मोर्टेलिटी होती है तो मोर्टेलिटी दिखाता हूँ, क्योंकि सच्चाई दिखाना मेरा काम है। अगर मैं एज ए यूट्यूबर आपको ये चीज़ें बताता हूँ तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको बिल्कुल रियल चीज़ बताऊँ। और क्या मेरा हुआ है, क्या नहीं हुआ, ये देखिए दोस्तों, ये जो नीचे की लाइन थी, आपने देखा होगा मेरे फार्म में जो नीचे की लाइन थी वो चलती थी, ठीक है। लेकिन आ, क्या है कि जब भी खाद निकालने वाले आते हैं ये नीचे की लाइन ज़रूर तोड़ देते हैं, ठीक है। ये वाली नीचे की लाइन, इसमें जो खाद है फावला मार देते हैं, ठीक है, पंजी मार देते हैं। तो भैया ये बड़ा हमें दो तीन बार लाट से हमें बड़ा दिक्कत पड़ रही है। तो हमने सोचा यार अब इसको देखिए, अब इसको ज़्यादा झेल नहीं पाएंगे क्योंकि समय नहीं मिल पाता, हम इसको बार बार ठीक कराएं या हम भी खुद ही ठीक करें, क्योंकि देखिए पूरे फार्म की जो फिटिंग है मैं खुद ही करता हूँ, कोई भी लेबर नहीं रखता मैं, अपने आप अपने हिसाब से। क्योंकि देखिए एज ए civil engineer हमको सब कुछ आता है, क्योंकि इंजीनियरिंग की है तो भैया दिमाग तो हमको लगाना पड़ता है। तो देखिए मैंने यहाँ पर साइड में ऊपर से पाइपलाइन ली है, ये बीच में थोड़ा गैप है, इसको हम लगा देंगे इसमें पाइप, तो टूट गया था तो ये हमने लास्ट तक लाइन लेके गई है। एक लाइन हम इधर से लेके जाएंगे और एक लाइन हम लेंगे ऊपर से, तो तीनों का हम कनेक्शन नीचे इनमें सीधे ड्रिंकरों में दे देंगे। इससे क्या होगा कि मुर्गा, एक तो हमारी तो ये सबसे बड़ी बात यह है कि जो खाद निकालने वाले हैं वो लाइन को नहीं तोड़ेंगे, और दूसरा ये है कि मुर्गा जो है इसमें क्या करता था, कभी कभी होता तो बहुत बढ़िया है नीचे लाइन, लेकिन क्या करें मजबूरी पड़ रही है, इसमें क्या करता है अपनी गर्दन फंसा के इस पाइप को निकाल लेता था। तो होता तो बहुत बढ़िया था, लेकिन क्या करें भैया, लेबर पे हम काम पे डिपेंड हैं, तो लेबर नहीं देखती कि मालिक का नुकसान होता है या क्या होता है, उनको तो बस मुर्गा पालना होता है, बस उसको बस जल्दी ज़बरदस्ती काम करना है। तो दो लाइन में लगा दी है और तीसरी लाइन का मेरा लगाने का विचार है अभी, ठीक है। देखिए सुबह से आया हूँ और अकेले ही मेहनत कर रहा हूँ, सोचा कि आपको अपडेट दे दूँ कि यूट्यूब पे क्या चल रहा है। और हाँ एक चीज़ और, आज या कल में एक वीडियो आने वाली है और बहुत ही अवेयर वीडियो है आप लोगों के लिए, उस वीडियो को ज़रूर देखना। उसमें सुगना के नाम पर ठगी हो रही है और प्रूव और एक कॉलिंग जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने मुझे भेजा था पूरी डिटेल, उसके बारे में आपको पूरा डिटेल में बताऊँगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, आप लोग फार्मिंग करते हैं, एक एक रुपया बड़ा मेहनत का होता है, कोई अपनी जॉब छोड़ के आता है, ठीक है, कोई अपने घर वालों से लड़ रहा है, भैया हमको फार्मिंग करनी है, ये करना है, वो करना है। कोई भी माँ बाप अपने बच्चे को मुर्गी पालने के लिए नहीं कहेंगे कि भैया तुम गांव में मुर्गी पालो। हर माँ बाप का सपना होता है कि मेरा बेटा बाहर जाए और नौकरी करे। ये मैं 99% माँ बाप की बात बता रहा हूँ कि सब यही सोचते हैं कि मेरा बच्चा बाहर जाए, चाहे उसको पाँच हज़ार मिले चाहे दस हज़ार मिले, बस बाहर निकल जाए, किसी तरह गांव की संगत में ना आए। क्योंकि गांव की संगत में आएंगे तो लोग कहेंगे क्या कर रहा है, मुर्गा फार्म कर रहा है। ये सोच बहुत ज़्यादा खतरनाक है माँ बाप की, और एक तरह से कहना भी उनका ठीक है भैया, उन्होंने दुनिया देखी है। लेकिन धीरे धीरे हम तरीका बदल रहे हैं इस चीज़ को।
देखिए, अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, मुर्गी पालना, मुर्गा फार्म करना हर एक के बस की बात नहीं है। मैं ये आज ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सारे लोग बोलते हैं कि बस हम हम पाल लेंगे, हम कर लेंगे। जब करने पे आते हैं तो बोलते हैं यार हमसे ये मैनेज नहीं हो रहा, हमसे वो मैनेज नहीं हो रहा, सर हम क्या करें, हम तो इस इस काम में फंस गए। तो पहले तो आपको मैं जब भी कहता हूँ कि मेंटली आपको हमेशा इसको पहले तो फार्म बनाने से पहले मेंटली आपको तैयार होना पड़ेगा, दिमागी तौर पर तैयार होना पड़ेगा। लोग क्या कहें क्या करें, किसी किसी की नहीं सुननी होती है। और ये भी आपने दिमाग में डालना होता है कि भैया अगर नुकसान हो गया तो झेलना हमें है, ठीक है, और झेलना ही पड़ेगा। नहीं झेलोगे तो फार्म बंद कर बैठोगे। फार्म बंद होने का कारण ये होता है कि हम लोग सोचते हैं कि बस आ, अब फार्म खोल लिया, अब इसके बाद हमको कोई दिक्कत ही नहीं है, हम भैया बढ़िया अब हर महीने पैसा कमाएंगे। ऐसा दिमाग में मत डालो। मैंने कई बार कहा है कि आप इसमें मेहनत करोगे तो ये आपको पैसा देगा, मेहनत नहीं करोगे, मेहनत में आप थोड़ा सा भी लूज़ रहोगे, मेहनत में थोड़ा सा भी आप आ, कम रहेगी आपकी मेहनत, और उसमें आपका नुकसान होता है। अब बहुत से लोग बोलेंगे सर आपका भी तो होता है। हाँ भाई मेरा भी होता है, मैं भी डिले करता हूँ, मैं भी तो इंसान ही हूँ। क्योंकि मेरे पास भैया या तो मैं आपको यूट्यूब पे आके कुछ चीज़ें नहीं बताऊँ, ठीक है, मेरे यहाँ लेबर पे काम करता हूँ मैं, और अच्छा ऐसा नहीं है कि मैं यूट्यूब चला रहा हूँ तो मैं आपको वही चीज़ बताऊँ जो बिल्कुल अच्छी अच्छी है। जो चीज़ शून्य से लेकर ऊपर तक मैं सब बताता हूँ। अगर मेरा फार्म में मुर्गा मरा है तो भैया मरा है, ये मैं अपनी गलती नहीं बताऊंगा कि मरता है हर एक का। और और देखिए जो लोग अपनी गलती अपनी गलती को स्वीकार करते हैं वही लोग आगे कामयाब होते हैं। मैं मेरे फार्म में मुर्गा मरा, मैंने आपको दिखाया, हो सकता है मैं आपको छुपा दूं। ऐसे बहुत से लोग होते हैं कि मुर्गा नहीं मरता, बताते नहीं हैं, पर भैया मेरे अंदर ये बात नहीं है। आप लोगों ने एक रेस्पेक्टेड चैनल को सब्सक्राइब किया है, उसकी वीडियो देखते हैं, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको हर चीज़ को बिल्कुल जीरो से लेकर स्टार्टिंग तक बताऊं। आपको कम से कम मेंटली ये तो ना हो कभी आपने फार्म कर लिया और आपके बच्चे मर गए, आप बोलोगे यार सर आपको तो मरते नहीं है, मेरे कैसे मर गए, ठीक है, मैंने भी वही सेम काम किया। तो भैया इसलिए फिर आप और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाओगे। जब आपको पता होगा कि सर के भी मरते हैं भैया, दस पाँच बच्चा सर का भी मरता है, तो आप थोड़ा सा मेंटली कूल रहोगे, ठीक है। तो भैया ये चीज़ें मैं इसलिए बताता हूँ कि आप लोगों का थोड़ा सा मनोबल भी बढ़े। और फार्मिंग करना देखिए कला है, मैं ये नहीं कहता कि आ, कोई कर ही नहीं सकता, करना कला है, लेकिन भैया ये हार्ड काम है, मेहनत का काम है। और मेहनत अगर इसमें करोगे तो सफलता मिलेगी, मेहनत नहीं करोगे तो सफलता नहीं मिलेगी, आप फार्म बंद कर लोगे, ठीक है। और मैनेजमेंट आपको नंबर वन का रखना पड़ता है। सारा खेल ही मैनेजमेंट का है, सारा खेल ही मैनेजमेंट का है और कुछ नहीं है।
एक फार्म आपके पास का मुर्गी पाल है, दूसरा फार्म भी आपके पास का मुर्गी पाल है, एक का पैसा बढ़िया मिल रहा है, एक बिल्कुल माइनस में जा रहा है। क्यों? जाके उसके फार्म पे देखिए मैनेजमेंट कैसा हो रहा है। मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं दोनों का अंतर होगा और धीरे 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 क्या होता है कि आदमी को कुछ नॉलेज आ जाती है, कुछ टिप्स आ जाती हैं जो कि वो सीक्रेट रखता है। कुछ टिप्स हमारे पास भी सीक्रेट है, लेकिन मैं मैं जितना होता है मैं सबको बताने की कोशिश करता हूँ। लेकिन भैया आजकल ऐसा हो रहा है कि कुछ लोग हम पे विश्वास ही नहीं कर रहे हैं, तो हमने मेडिसिन बताना ही बंद कर दिया है। ठीक है, हम मेडिसिन अब नहीं बताते ग्रुप पे भी। मैंने ग्रुप पे अभी एक मैसेज डाला है कि अनिश्चितकालीन के लिए मैं अभी मेडिसिन किसी को नहीं बताऊंगा, क्योंकि देखिए हम अगर किसी को मेडिसिन बताएं, अगर वो हम पे विश्वास ना करे तो दुख होता है भैया। क्योंकि आ, मैं भी आ, बहुत से लोग मुझसे, मेरे यहाँ के जो आसपास के फार्मर हैं मुझसे लड़ भी बैठते हैं कि यार Deepak भाई तुम ये क्या कर रहे हो, सारी चीज़ें यूट्यूब पे दे दोगे तो हम लोग आ, मतलब अलग कैसे होंगे दूसरे से। मैं उनसे यही बोलता हूँ कि यार आ, ऐसा है, सबको कमाने दो यार, जो जो अगर काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है तो उसको कमाने दो। तो भैया मैं अपनी तरफ से लोगों को मतलब अपनी फार्मर को मेंटली झेलता हूँ अपनी तरफ के कि आप यूट्यूब पर ये चीज़ें मत डाले करो, सच्चाई मत दिखाया करो इतनी। तो मैं पूरी सच्चाई दिखाता हूँ, किस लिए? आप लोगों के लिए। ठीक है, तो भैया आज का दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बनाया था। मैं अकेला ही काम कर रहा हूँ, हाथ पैर गंदे हो गए हैं और यहाँ नखना कि पूरे कपड़े गंदे पड़े हैं। तो ये पूरी लाइन मैंने खोदी है, खोदने के बाद इसको लगाया है, सुबह से ये काम करा है, खाना तक नहीं खाया। तो दोस्तों इस बात पे देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, आप लोगों की मेहनत करता हूँ पूरा कैसे कैसे, क्योंकि देखिए बहुत से लोग फार्मर इसको क्या बोलते हैं, प्लम्बर से लगवाते हैं। प्लम्बर से नहीं लगवाना कुछ भी यार, क्योंकि प्लम्बर भी आपके सात आठ हज़ार रुपये लेके चला जाएगा और वो मज़ा नहीं आएगा। जितनी फिटिंग थी, चाहे नीचे की हो चाहे ऊपर की हो, सारी मैं करता हूँ अपने फार्म पर, आप लोग भी कर सकते हैं, कोई इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान।